Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी के stray vacancy round के लिए जो काउंसलिंग अथॉरिटी हैं वो AIIMS, JIPMER, BHU, AMU, FMSC, VMMC और रिस्पेक्टिव डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं। इन पर आपको सबसे पहले इनकी वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद जो इन्होंने डेट दे रखी है उस डेट को वहां प्रेजेंट होना है stray vacancy round के लिए। तो एम्स के अभी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हैं, आज शाम चार बजे तक आपको इसकी वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है। ये रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप stray vacancy round AIIMS के लिए इसमें अपेयर हो पाएंगे। इस प्रकार से बाकी कौन-कौन से इंस्टीट्यूट के कब कब रजिस्ट्रेशन है, कौन-कौन सी इंस्टीट्यूट की कब कब काउंसलिंग है, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम एम्स के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो एम्स का जो stray vacancy round होना है उसके रजिस्ट्रेशन आज शाम चार बजे तक आपको करने हैं। वो कैसे करने हैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो AIIMS exams dot O R G की वेबसाइट पर आपको विजिट करने के बाद एकेडमिक कोर्स पर क्लिक करना है। जैसे ही एकेडमिक कोर्स पर क्लिक करेंगे यहाँ एम बी बी एस का ऑप्शन मिलेगा। एम बी बी एस के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद स्ट्रे वैकेंसी रजिस्ट्रेशन लिखा होगा, इस पर क्लिक करना है। ये फॉर्म ओपन हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन फॉर्म स्ट्रे वैकेंसी के लिए। ये आपको फिलअप करना है। Name, father name, mother name, date of birth, इसके बाद NEET के रोल नंबर, इसके बाद में इसमें रैंक आपकी क्या है, ओवरऑल रैंक, कैटेगरी कौन सी है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देने के बाद कंफर्म पर क्लिक करके I agree पर क्लिक कर देना है और सब सेव करके इसका प्रिंट ले लेना है। तो ये एम्स के stray vacancy round के लिए आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। इसको आपको साथ में लेकर जाना है वहाँ। तो ये तो था एम्स का। मैं आपको बता दूं कि एम्स का जो stray vacancy round होना है वो ट्वेल्थ जनवरी ट्वेंटी वन को होना है। तो वहाँ आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में प्रेजेंट होना होगा। इसकी वेबसाइट पर बाकी इंस्ट्रक्शंस भी दिए हुए हैं और मैंने इसका पहले वीडियो भी बना दिया है। तो ये तो हो गया एम्स का। अब हम बात करें बीएचयू में। तो बीएचयू में एडमिशन लेने के लिए इसकी website B H U I M S पर आपको visit करना होगा। और स्ट्रे वैकेंसी के लिए नोटिस देखते हैं तो इसमें फिफ्टींथ जनवरी ट्वेंटी वन को इसका stray vacancy round होगा। अभी इसमें जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वो थर्टीन जनवरी ट्वेंटी वन दोपहर एक बजे तक है। वहाँ प्रेजेंट रहकर आपको वहाँ रजिस्ट्रेशन करना होगा। Registration fees one thousand rupees इसमें sorry one thousand rupees U R O B C के लिए, एस सी एस टी के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ डिपॉजिट करनी होगी। वो कैश या डीडी में ही आपको डिपॉजिट करनी होगी। तो तेरह तारीख तक आप वहाँ प्रेजेंट रह करके रजिस्ट्रेशन करवा ले बीएचयू में, अगर आप काउंसलिंग करवाना चाहते हैं स्टे वैकेंसी के लिए। सीट मैट्रिक्स आप देख ही रहे हैं, इसमें इस प्रकार से सीट मैट्रिक्स है बीएचयू का। एमबीबीएस के लिए एससी में दो सीट है, बीडीएस के लिए ये सीटें आप देख रहे हैं। तो ये फिफ्टींथ जनवरी को आप प्रेजेंट रह सकते हैं बीएचयू के लिए। इससे पहले आप इसका रजिस्ट्रेशन करवा दें। इसके बाद में बात करें हम एएमयू की, तो ये अलीगढ़ जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी है आ, उनके लिए मैं बता देता हूं कि एमबीबीएस की सीट तो नहीं है, लेकिन इसमें बीडीएस की नाइन सीट्स हैं। इन नाइन सीट्स पर ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट stray vacancy round में काउंसलिंग नहीं करवा पाएंगे। ये इसके लिए इंटरनल कोटा में कन्वर्ट कर दी जाती हैं ये सीटें जो ओपन की होती हैं। और इसमें बाकायदा ये नोटिस भी लिया लिखा हुआ है कि इसमें जो सीटें हैं वो इंटरनल कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं stray vacancy round के लिए। तो एएमयू का जो stray vacancy round होना है उसके लिए सिर्फ इंटरनल कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। इंटरनल कैंडिडेट वो होते हैं जिन्होंने एएमयू से टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ पास कर रखी है, वो कैंडिडेट इंटरनल में आते हैं। इसके बाद में हम आगे बात करें नेक्स्ट काउंसलिंग अथॉरिटी एफएमएससी की, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है और डीयू इंटरनल कोटा की काउंसलिंग अथॉरिटी है stray vacancy round के लिए। तो इन्होंने भी अपना शेड्यूल जारी कर दिया है, इन्होंने लिस्ट भी जारी कर दी है। ट्वेल्थ जनवरी ट्वेंटी वन को इसकी काउंसलिंग है स्टे वैकेंसी के लिए। तो इसमें आप स्लॉट वाइज इसका जो देख रहे हैं शेड्यूल, ये इसके अकॉर्डिंग आपको पहुंचना है अगर आप डीयू कोटा के अंडर आते हैं तो। इसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट काउंसलिंग अथॉरिटी वीएमएमसी, तो जो जितनी भी सीटें वीएमएमसी या फिर आरएमएल में वैकेंट हैं उनके लिए और ईएसआईसी डेंटल में वैकेंट हैं उनके लिए वीएमएमसी द्वारा काउंसलिंग करवाई जाएगी। एमबीबीएस की यहाँ कोई सीट वैकेंट नहीं है, बीडीएस की यहाँ पर 27 सीट्स वैकेंट हैं। तो इसके लिए वीएमएमसी ने नोटिस दे रखा है। जो इनकी काउंसलिंग है वो काउंसलिंग होगी इसमें। इसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है सपोर्ट रजिस्ट्रेशन के लिए, वो 8 से 11 जनवरी तक इसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद में जो लिस्ट डिस्प्ले होगी वो होगी थर्टीन्थ जनवरी को, और रिपोर्टिंग एडमिशन सिलेक्टेड कैंडिडेट की फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ जनवरी को हो जाएगी। यानी कि इसमें ये सारा आप शेड्यूल देख सकते हैं इसमें। इसके बाद में इसमें जो डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायरमेंट है उसकी लिस्ट दे रखी है। जिपमर की काउंसलिंग आज चल रही है, आज सुबह स्टार्ट हो जाएगी जिपमर की, यानी कि टेंथ जनवरी को जिपमर की काउंसलिंग हो रही है इसमें। इसके बाद में बात करें हम डीम्ड यूनिवर्सिटी की, तो आप जिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी वेबसाइट पर आप रजिस्ट्रेशन करें। उसके बाद दिए गए शेड्यूल और वेन्यू के अकॉर्डिंग वहां प्रेजेंट रहें। तो ये stray vacancy round के लिए रजिस्ट्रेशन और किस प्रकार से आपको काउंसलिंग करवानी है इसके बारे में मैंने पूरी जानकारी दे दी है। फिर भी आपको इसके बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो आप इसकी रिस्पेक्टिव वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप इस कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर जिनका मेरे से कांटेक्ट है वो मेरे को फ़ोन कर सकते हैं। ये जानकारी थी stray vacancy round के बारे में। बाकी अपडेट के साथ में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।